व्यक्ति, वस्तु, परिष्चिति से, जब जीवन में मार पड़ता है, तो वो ज्ञानी उससे और डिखर जाते हैं, प्रसंद हो जाते हैं, और आनंद में जूमने लगते हैं अज्ञानी उससे धस जाता है, दुखी हो जाता है, नकारात्मत मानसिकता को बढ़ा देता है तो हमें यही एसीख रखना है, किसी भी परिस्तिते में, जब भी कोई मार पड़े, उससे निखर जाए प्रसनता पुरक उस चीज को अपने मन में लेकर, फिर वो परिशान नहीं होना, ये ज़्ञान का लाब है, दि तुम ज़्ञान सुनते हो, ज्यान की चर्चा करते हो, उसमें रुछी लेते हो, उसका यही लाब है हर परिस्तिती में, जो व्यक्तियों के साथ विभार करते हो, तुम सब में से तुम खिलते जाओगे, खिलते जाओगे, निखरते जाओगे, प्रसनद और उभरेगी, ये कटिम है, मगर असाध्य नहीं है, दू साध्य ये इसको साध्य नहीं है, प्रहत्ने करके देखो, तुम एक हव्ते के लिए सोचो, हार परिस्तिती में मैं अपने मन की समता को, स्थिरता को, स्तिमिता को, अपनी प्रसनाता को नहीं कोने वालों.